इससे अच्छा है कि सरकार स्वीट पॉइजन जो दे रही है उसके बाद जहर दे दे हम लोगों को, कहानी खत्म। हम क्यों पागल होके मरे, हम क्यों ऐसा नौकरी करने आए हैं?
धर्म विशेष के साथ खिलवाड़ करना, किसी धर्म को खुश करना, किसी धर्म को को नाखुश करना, ये चल रहा है।
अच्छा, मतलब कि इस फरमान से आप लोग एकदम नाराज हैं?
बहुत नाराज है। बताइए ना, गर्मी की छुट्टी में हम लोग विद्यालय में बेंच और टेबल गिनेंगे, क्या करेंगे? ब्लैक बोर्ड पर थपड़ी बजाएंगे
कि सभी शिक्षकों को एकदम सीधा कर देंगे।
सीधा अपने हो जाएंगे ना, तो सीधा अपने हो जाएंगे।
ये तो बहुत गलत हुआ है।
हम्म
जो पहले से छुट्टी चली आ रही थी वो छुट्टी रहना चाहिए।
अब उनका तो तरह तरह का फरमान निकल रहा है, अब उसके पीछे उनका क्या सोच है वो तो वही बता सकता है।
हम्म हम्म
इसके लिए हम कहना चाहेंगे, जैसे ये जो भी नियम कानून बनता है ये सब ए सी कमरा में बैठ के बनाया जाता है। प्रेशर में काम करना है तो बस आपका जैसे लेटर निकलता है वैसे लेटर हम लोग पढ़ते हैं, बस कहानी खत्म।
हाँ।
सोच सकते हैं कि एक शादीशुदा महिला के लिए कितना इम्पोर्टेंट दिन होता है, उससे बड़ा कोई दिन ही नहीं होता है।
संविधान समाप्त हो गया, नियम कानून समाप्त हो गया,
अच्छा, मतलब कि, कि क्या लगता है कि kk Pathak जी मनमानी कर रहे हैं शिक्षकों की?
नहीं चलेगा ये सब ना। इसीलिए ये प्रताड़ित करना सरकार हम लोगों को बंद करे। कुछ धर्म से संबंधित है, किसी को बढ़ा दिया गया है, किसी को घटा दिया गया है।
नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. अभी हमारी मौजूदगी है बिहार के नालंदा में और नालंदा का क्या बोलते हैं कि Subhas high school है और ये ज़िले का सबसे बड़ा स्कूल बताया जाता है। इस विद्यालय में नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों का पढ़ाई होता है। kk Pathak के आने के बाद प्रत्येक दिन कोई ना कोई मतलब कि शिक्षकों के लिए एक आदेश निकलता है और कल शाम में एक आदेश निकला है, उसमें बिहार के जो बड़े बड़े पर्व त्यौहार थे उसके कई छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है, या तो कई छुट्टी ऐसे उसको कम कर दिया गया है और कई ऐसे पर्व त्यौहार हैं विशेष धर्म का उसको मतलब कि एक्सटेंड कर दिया गया, बढ़ा दिया गया है। उस छुट्टी के बारे में, उस लेटर के बारे में क्या सोचते हैं यहाँ के जो शिक्षक हैं, हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे। इस विद्यालय के प्रधानाचार्य हैं सुनील सर, उनके बगल में बैठे हुए हैं विनायक सर, उधर और तीन महिला शिक्षक हैं। क्योंकि महिलाओं का जो पर्व होता है, जितिया होता है और क्या बोलते हैं कि कर्मा होता है, तीज होता है, ये सब को टोटली एकदम बिहार में उसका जो छुट्टी था उसको रद्द कर दिया गया है। तो महिला क्या सोचती है इन सभी क्या बोलते हैं कि जो नियम निकला है कल उसके बारे में, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सर, सबसे पहला सवाल यही होगा कि kk Pathak का कल जो आदेश निकला है उसको किस प्रकार से आप लोग देख रहे हैं?
नहीं, ये तो टोटल गलत है।
हम्म
बहुत सारी जो हिंदू पर्व का छुट्टी है उसको समाप्त कर दिया गया, जैसे जितिया है, छठ छठ का भी छुट्टी कम कर दिया गया है, कृष्ण जन्माष्टमी का छुट्टी ख़त्म कर दिया गया है।
हम्म काम कर दिया। हम्म हम्म
फिर सावन का अंतिम शुक्रवार में हम लोग को छुट्टी मिलता था, हाँ सोमवार, अंतिम सोमवार को मिलता था।
सोमवार, हम्म रक्षाबंधन का छुट्टी, हम्म
मुस्लिम, हाँ रक्षाबंधन का छुट्टी था। फिर रमज़ान का अंतिम शुक्रवार के भी एक छुट्टी मिलता था मुस्लिम लोग का, उसको भी ख़त्म कर दिया गया।
हम्म
इस प्रकार से बहुत सारी छुट्टियों को कम कर दिया गया।
इसलिए
जो नियम निकला है सर, जो मतलब कि कल आदेश निकला है, क्या उद्देश्य हो सकता है इसके पीछे, आपको क्या लगता है? आप एक बहुत अनुभवी शिक्षक रहे हैं जिले का।
अब उनका तो तरह तरह का फरमान निकल रहा है, अब उसके पीछे उनका क्या सोच है वो तो ही बता सकता है, समझ गए ना।
हम्म हम्म अच्छा
इस तरह से चिट जो पर पर डे लेटर निकल रहा है उनका, आज भी लेटर निकला हुआ है, आज भी आ, याद आ नहीं रहा है, लेकिन प्रतिदिन
हम्म अच्छा
इलेक्शन का है,
हम्म लोकसभा इलेक्शन।
इलेक्शन का है। हाँ आज भी, हाँ चुनाव पाँच बजे के बाद करेंगे ड्यूटी कीजिए,
पाँच बजे के बाद ड्यूटी कर लो।
अच्छा, मतलब कि स्कूल खत्म करने के बाद भी आपको ड्यूटी करना है,
नौ बजे के पहले और पाँच बजे के बाद।
मतलब कि आप लोग को एकदम बंधुआ मजदूर समझ लिए हैं kk Pathak जी, ऐसा लग रहा है।
यही बता रहे हैं ना कि उनका पर डे कुछ न कुछ चिट्ठी निकल रहा है।
हम्म
पदाधिकारी लोग भी हैं, उनसे बहुत सारे जो सवाल है विकास का भी जो बहुत सारा सवाल है उनसे जाते हैं, बात करते हैं, तो वो भी जो है पूरा स्पष्ट नहीं बता पाते हैं, वो भी कंफ्यूजन में है।
हम्म वो भी कंफ्यूजन में, इतना चिट्ठी निकल गया है।
हाँ मतलब आदमी व्यस्त नहीं, ने अस्त व्यस्त हो गया जो स्थिति है, जो व्यस्तता दिखाई जा रही है ना कि सब लोग को व्यस्त कर दिए, तो आदमी व्यस्त नहीं हुआ है, अस्त व्यस्त हो गया।
हम्म अच्छा, ये सब जो एडवाइजरी प्रतिदिन निकल रहा है सर, मतलब कि आप लोग के ऊपर एक बोझ के तरह काम कर रहा होगा।
हाँ बिल्कुल काम कर रहा है।
अब जैसे कि कल ही निकला है एक आदेश, उसमें बताया गया है कि रक्षाबंधन का छुट्टी खत्म हो जाएगा, तीजी जितिया का छुट्टी खत्म हो जाएगा, कर्मा तीज का छुट्टी खत्म हो जाएगा, तो क्या बच्चे लोग आएंगे विद्यालय में पढ़ने के लिए? क्या लगता है आपको, टीचर लोग आएंगे?
नहीं, इसके इसके पहले भी छुट्टी जो कैंसिल किए थे उसमें अब उपस्थिति देखेगा, याद तो नहीं पड़ा कौन दिन, रक्षाबंधन के दिन तो बहुत से विद्यालय से नील गया होगा, कहीं से दस बीस इस तरह की संख्या में।
हम्म हाँ, वही रक्षाबंधन के दिन।
हमारे यहाँ भी जो टोटल स्टूडेंट बत्तीस सौ के करीब है, उसमें हम समझते हैं कि दस बीस पचास बीस तीस तीस गो स्टूडेंट आया होगा,
हम्म अच्छा, मतलब कि बत्तीस सौ में सिर्फ तीस बत्तीस स्टूडेंट आए थे,
बत्तीस स्टूडेंट आया होगा। बहुत सा स्कूल तो रिपोर्ट नील वहाँ नील गया,
फिर मतलब कि मजबूरन उस छुट्टी को फिर से बहाल करना पड़ा।
छुट्टी को फिर से बहाल किया।
अच्छा,
तो इस तरह की बात है, उनका तो प्रतिदिन कुछ न कुछ फरमान निकल रहा है।
मतलब कि फरमान से आप लोग एकदम बेहाल हो चुके हैं।
हाँ बिल्कुल बेहाल है।
अच्छा, विशेष चर्चा करेंगे विनायक जी से, आ, क्योंकि यहाँ पे शिक्षक नेता के रूप में भी यहाँ पे काम करते हैं। सर, सबसे पहले तो स्वागत है हमारे चैनल पे।
आपको भी स्वागत है।
सर, कैसे देखते हैं पूरे मसले को? कल जो आदेश निकला है, खास करके छुट्टियों को कम किया गया है, खास करके हिंदू पर्व को, हिंदू पर्व में जो छुट्टियां मिलती थी पहले ज़्यादा छुट्टी था, किसी पर्व में कम कर दिया गया है, और कोई कोई पर्व तो ऐसे हैं उसमें हटा दिया गया है बिल्कुल, और जो मुस्लिम धर्म के पर्व थे उनमें एक्सटेंड किया गया है। क्या है सरकार की मानसिकता, क्या है, आदेश को कैसे देखते हैं आप?
सबसे पहले तो मैं आपका चैनल को धन्यवाद देता हूं।
हम्म
जो भी सूची देखने से पता लगता है उसमें से राजनीति बू आती है।
हम्म
पॉलिटिकल दृष्टिकोण से उसको देखा जाए,
अच्छा सर, आप बोल रहे हैं कि मतलब कि सरकारी आदेश जो आया है, विभाग का जो आदेश आया उसमें से पॉलिटिकल हुआ रहा है, कैसे?
जो भी छुट्टी है, छुट्टी को टर्मिनेट कर दिया गया है, उसमें कुछ धर्म से संबंधित है, किसी को बढ़ा दिया गया है, किसी को घटा दिया गया है, है ना।
हम्म हम्म हम्म
तो इस पर हम नहीं जाना चाहते हैं, उस पर जाने से हम लोग को अपने आपसी मतभेद पैदा हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल
इसीलिए हम पूरी रूप से कह सकते हैं कि उसमें पॉलिटिकल बू आ रही है।
आ रही है, तो कोई भी देखता है तो उसको यही लगता है।
कोई भी, हाँ वही लगता है।
हम्म
राजनीति नेता लोग भी बयान दे रहे हैं उस पर, और जितने भी पढ़े लिखे हैं, जितने भी समझदार आदमी हैं, वो सारे लोग बयान दे रहे हैं कि वो छुट्टी जो है गैर कानूनी है, बेढंगा है, समझे कि नहीं?
हम्म हम्म
खास करके पचास परसेंट महिला हम लोग के यहाँ काम करती है, और महिलाओं की छुट्टी को उसको टर्मिनेट कर दिया गया है, उसको दूसरे रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है जिसको कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल। हम्म
तीस दिन बीस दिन गर्मी का छुट्टी है, उसमें तीस दिन करने का क्या औचित्य बनता है? क्या औचित्य बनता है? पर्व काट करके तीस दिन करने का क्या औचित्य बनता है? उसमें भी टीचर लोगों को आना है, बच्चों लोगों को नहीं आना है, ये क्या चीज़ है भाई?
नहीं आना। हाँ,
इसके तो खुल्लम खुल्ला तानाशाही है, खुल्लम खुल्ला ये समझे समझिए कि राजतंत्र है, लोकतंत्र समाप्त हो चुका है, आ, राजतंत्र आ गया है।
अच्छा, मतलब कि शिक्षा विभाग में राजतंत्र आ गया।
हम आपको बता देना चाहते हैं, जो भी महानुभाव इसको निकाले हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि इसको जल्द से जल्द इनको संशोधन किया जाए, नहीं तो हम लोग आने आने वाला समय में, समय आ रहा है, हमने हाड़ हा, हाड़ में हल्दी लगाने का काम करेंगे शिक्षक लोग।
हम्म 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 आ रहा है। हम्म हम्म
हम लोग जवाब देंगे, उसका पुरजोर जवाब देंगे उसका। हम लोग जिस तरह से हम लोगों के साथ भेदभाव किया जा रहा है, बताइए आज निकला है कि पाँच बजे के बाद टीचर से काम करवाइए और इलेक्शन का काम करवाइए, बिना टीचर के बिना इलेक्शन नहीं हो सकता है।
हम्म मतलब कि सरकार क्या समझते है शिक्षकों को सारा काम, मतलब कि बकरी गिनना है, दारू पकड़ना, ये करना, वो करना है।
बताइए क्या हम लोग हम लोग सब काम करने के लिए तैयार हैं। एक बात बता देना चाहते हैं आपके माध्यम से सरकार को कि जब तक शिक्षक स्वस्थ नहीं रहेगा, जब तक शिक्षक माइंड से फ्रेश नहीं रहेगा रहेगा तब तक हम लोग बच्चा को बढ़िया शिक्षा नहीं दे सकते हैं।
हम्म फ्रेश नहीं रहेगा। हम्म क्या पढ़ाए।
इसीलिए ये प्रताड़ित करना सरकार हम लोगों को बंद करे।
हम्म
और हम लोग इसके खिलाफ में जाने वाले हैं। आपको आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहते हैं कि इसको करना पड़ेगा, इसको जैसे था पूर्ववत स्थिति में उनको करना ही पड़ेगा।
हम्म एक बार और भी ऐसा कुछ एडवाइजरी जारी हुआ था, फिर उसको पुनः बहाल करना पड़ा।
वापस करना पड़ गया, प्रेशर आया, वापस करना पड़ गया।
हम्म
ये तो किस दिमाग से करते हैं हम लोग समझ में नहीं आ रहा है।
मतलब कि आप लोग के समझ से परे है kk Pathak जी का आदेश।
हाँ, समझ से पड़े हैं कि क्या है क्या, ये जो है ना, जो सूची बनता है, छुट्टी का सूची बनता है, उसमें शिक्षक संघ के प्रतिनिधि भी होते हैं और सब संघों को बुला करके मंत्री जी रहते हैं, किसी को नहीं बुलाया जाता है।
हम्म होते हैं बिल्कुल,
सारा नियम कानून जैसे लगता है ना ताक पर रखा है, कोई संविधान है ही नहीं है इंडिया में, लगता है संविधान से ऊपर चल रहे हैं ये।
ताक पर रख।
संविधान समाप्त हो गया, नियम कानून समाप्त हो गया,
अच्छा, मतलब कि, कि क्या लगता है कि kk Pathak जी मनमानी कर रहे हैं शिक्षकों की?
नहीं चलेगा ये सब ना, नहीं चलेगा।
हम बता रहे हैं आपके माध्यम से, नहीं चलेगा।
बोल रहे हैं कि सभी शिक्षकों को एकदम सीधा कर देंगे।
सीधा अपने हो जाएंगे ना, तो सीधा अपने हो जाएंगे, नहीं चलेगा।
पाठक जी पाठक जी को शिक्षक लोग सीधा कर देंगे।
सीधा सीधा करेंगे नहीं, काहे वापस ले लिए इसके पहले? सीधा हो गया, क्यों वापस ले लिया आप?
हम्म
वापस आपको लेना पड़ गया ना, इसके पहले भी तो आप किए थे काम, फिर आप किए हैं, कहाँ जाइएगा?
किए थे, हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
लोकतंत्र मजबूत होता है, राजतंत्र मजबूत नहीं होता है।
अच्छा।
हम लोग जी जान लगा करके वोट दिए थे जा करके, और जिस आदमी को वोट दिया है वही आदमी हम लोग पर शो कॉज और स्पष्टीकरण करता है।
हम्म
वाह रे वाह, क्या लोकतंत्र है ये।
हम्म
How how the earn money अभी चल रहा है इस्लामपुर में और पूरा जिला में, पूरा बिहार में।
जिला में, बिहार में। हम्म
how to earn money,
किसी प्रकार से पैसा आना चाहिए।
किसी प्रकार से पैसा आना चाहिए, इसके लिए कोई भी काम करेगा।
अच्छा, इसके पीछे का वजह क्या हो सकता है सर?
लोकतंत्र है। यहाँ
मतलब कि इतना बड़ा बदलाव खास करके शिक्षा विभाग में
शिक्षा विभाग में बदलाव क्या हो रहा है बताइए ना आप। साठ को पहले था, साठ को अभी भी है,
बढ़ा घटा दिया गया, आगे पीछे कर
बट खाली ऐसी तोड़ मड़ोड़ कर करके ये ये कर रहे हैं। ये तो किसी धर्म विशेष के साथ खिलवाड़ करना, किसी धर्म को खुश करना, किसी धर्म को को नाखुश करना, ये चल रहा है।
ये चल रहा है। एक महिला टीचर भी यहाँ पे दो तीन, हम उनसे भी उन सभी से भी जाने हैं, क्योंकि तीज और जो जितिया पर्व होता है महिलाओं का एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही अहम पर्व होता है, उसको भी ख़त्म कर दिया गया है। मैडम सबसे पहले तो स्वागत है।
धन्यवाद सर।
मैडम कैसे देखते हैं kk Pathak का कल आदेश निकला है और उसमें आप लोगों का जो दो तीन पर्व था उसको ख़त्म कर दिया गया बिल्कुल एकदम पूरे तरीके से?
सबसे पहले तो मैं kk Pathak सर को धन्यवाद करना चाहती हूँ कि हम लोग में जोश पैदा किए, विद्यालय को रंगारोहन या हर तरह से सुदृढ़ किए, इसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं।
हाँ। हम्म बिल्कुल।
लेकिन ऐसा नहीं कि मतलब सारा काम हमसे करवाइए, आज जो एक दिन मेडिटेशन के रूप में हम लोग छुट्टी मनाते हैं वो छुट्टी आप काट लीजिएगा, तो जब हम लोग का माइंड मेडिटेशन नहीं करेगा तो फिर हम अगला दिन कैसे तैयार होके आएंगे विद्यालय में काम करने।
हम्म हम्म
तो आप तो सिर्फ बाहरी ढांचा को तैयार कर दिया, इंटरनल ढांचा को तो आप कमज़ोर कर रहे हैं।
हम्म
हम लोग पढ़ाएंगे क्या बच्चा को? अब मान लिया जाए कि एज ए उदाहरण हम रक्षाबंधन का देते हैं कि आप सोच सकते हैं कि एक शादीशुदा महिला के लिए कितना इम्पोर्टेंट दिन होता है, उससे बड़ा कोई दिन ही नहीं होता है।
हम्म बिल्कुल।
हम तीज को भी उतना बड़ा नहीं मानते जितना बड़ा हम रक्षाबंधन को मानते हैं। कि एक ही ऐसा दिन होता है जैसे कहता है ना कि सब द्वार खुला हुआ रहता है, महिलाओं के लिए रक्षाबंधन का द्वार खुला हुआ रहता है मायके जाने का, कि, कि उसमें कोई रोक टोक नहीं हो सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म
लेकिन आप उस दिन को भी आप इस तरह से खंडन कर दिए कि आप छुट्टी खत्म कर दिए। आखिर हम लोग अब आपका मतलब रोबोट बन के रह जाए, अब हम मायके भी नहीं जा सके या ना हम घर पे भाई को बुला सकते हैं क्योंकि हमको ड्यूटी करना है उस दिन।
कहीं ना कहीं कोई कोई ऐसे महिला शिक्षक हैं जिनके भाई भी टीचर हैं।
हाँ, तो वो भी नहीं आ सकते हमारे पास।
हम्म
तो मतलब ये तो हम लोग रोबोट बन गए, रोबोट का स्विच दाबिए हम लोग काम करेंगे, तो वैसे काम हम सजीव हैं, निर्जीव नहीं है।
हम्म
जब तक दिमाग सुदृढ़ मेरा नहीं रहेगा, मतलब ध्यान केंद्रित नहीं होगा शिक्षा की तरफ, तब तक हम बच्चों को नहीं पढ़ा सकते।
हम्म
आप कितनों के पढ़ाओ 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 तो इससे पढ़ाई नहीं हो सकती है।
प्रेशराइज काम करवाया जा रहा है आप लोग क्या ये बोल रहे हैं?
ये तो बस हाँ, प्रेशर में काम करना है तो बस आपका जैसे लेटर निकलता है वैसे लेटर हम लोग पढ़ते हैं, बस कहानी ख़त्म।
हाँ।
पढ़ने तक ही है वो लेटर,
बस बस लेटर निकालते रहिए, हम लोग लेटर पढ़ते रहेंगे, व्हाट्सएप पे दिन रात माथा खराब करते रहेंगे, सुबह हो शाम हो दोपहर हो, हर समय व्हाट्सएप देखते रहेंगे।
हाँ।
अब करेंगे क्या करेंगे? लेकिन ऐसा नहीं होता है। जैसे हम लोग भी है कि मेडिटेशन करते हैं, कितना मन शांत होता है, उसी प्रकार एक दिन की छुट्टी जो होती है, जैसे सप्ताह मतलब ये सोमवारी सोमवारी का लास्ट छुट्टी है, रमजान का लास्ट छुट्टी है, या फिर रक्षाबंधन हो गया, तीज हो गया, ये सब छुट्टी आप ख़त्म कर दीजिएगा तो इससे दिमाग प्रेशराइज होगा।
हम्म संडे को। हम्म हम्म अच्छा, दीपावली और दुर्गा पूजा में, सॉरी दीपावली और छठ में नौ दिन पहले छुट्टी मिलता था, अब उसको पाँच दिन कर दिया गया।
इसके लिए हम कहना चाहेंगे, जैसे ये जो भी नियम कानून बनता है ये सब एसी कमरा में बैठ के बनाया जाता है। उस समय वहाँ पर कोई ध्यान नहीं रहता है कि हमारा संस्कृति क्या है। संस्कृति को हम ताखा पे रख दिया जाता है और हम लोग को बार बार चैप्टर में दिया जाता है कि बच्चों को संस्कृति से रूबरू करवाइए, रूबरू करवाइए।
हाँ। हाँ। हाँ
हम कैसे रूबरू करवाएंगे जब आप दशहरा की छुट्टी काट रहे हैं? कैसे हम बताएंगे कि दशहरा में क्या होता नहीं होता, बच्चा कैसे समझेगा?
बिल्कुल।
मान लिया जाए कि अब हम अथी नव दुर्गा की पूजा करते हैं, हम वो पूजा ही नहीं करेंगे तो हम बच्चों को क्या बताएंगे?
हम्म नौ दिन।
हम अगर वो पूजा करेंगे तब वो हमारे अंदर भावना जगेगी और उस भावना को हम प्रेरित करेंगे बच्चों को भी।
अच्छा अच्छा, जीतिया आप लोग का एक अहम पर्व होता है मैडम।
ये जितिया ये तीज कहिए, जो निर्जला निर्जला व्रत करती है, निर्जला व्रत में आपके विद्यालय में मौजूद रहेंगे तो क्या एक तो भूखे पेट रहना चौबीस घंटा छत्तीस घंटा, तो उसे में हम क्या क्या आपके बच्चों को देंगे?
हाँ तीज, हाँ बिल्कुल। हम्म
जब आपका बच्चा को हम कुछ देंगे ही नहीं तो सिर्फ प्रेजेंटेशन एक मशीन की तरह आपके विद्यालय में मौजूद रहेंगे।
और मतलब कि रिमोट से कंट्रोल किया जा रहा है आप लोगों को।
बस आप तो यही हो रहा है। आ इसमें हम नहीं, ये जो ये kk Pathak सर नया नव नियुक्त शिक्षक जो बनाए हैं, बहाल किए हैं, बहुत अच्छा किए हैं कि रनिंग में एकदम काम कर रहे हैं, एकदम दिन दूनी रात चौगुनी एकदम तरक्की कर रहे हैं बहाली करने में।
बहाली है, हाँ बहाली के, हाँ एनर्जेटिक है सर। हाँ विभाग, हाँ हम्म
लेकिन क्या बताइए उन लोग के लिए भी ये कितना गलत होगा कि दूर दराज में नौकरी करने गए हैं, अभी लोग सब व्यवस्थित भी सही ढंग से नहीं हो पाए हैं और ऊपर से इतना बड़ा बड़ा गाज गिराते हैं कि आपको ये छुट्टी नहीं रहेगा, ये छुट्टी नहीं रहेगा, तो कैसे वो काम कर सकते हैं?
हम्म नहीं हो पाए हैं, हाँ हम्म अच्छा, मतलब कि इस फरमान से आप लोग एकदम नाराज हैं।
बहुत नाराज। आप बताइए ना, गर्मी की छुट्टी में हम लोग विद्यालय में बेंच और टेबल गिनेंगे, क्या करेंगे? ब्लैक बोर्ड पर थपड़ी बजाएंगे, क्या करेंगे हम? ब्लैक बोर्ड पर दिन रात हम चौक से जो काम करते हैं तो हम करेंगे क्या वहाँ पे? जब बच्चा रहेगा ही नहीं तो हम क्या करेंगे विद्यालय में?
हाँ, फरमान में भी बताया गया कि
इससे अच्छा तो है कि नहीं, इससे अच्छा है कि सरकार स्वीट पॉइजन जो दे रही है उसके बाद जहर दे दे हम लोगों को, कहानी खत्म। हम क्यों पागल होके मरे? हम क्यों ऐसा नौकरी करने आए हैं कि हम पागले हो जाएंगे तो पता चलेगा कि साठ साल में हम रिटायर नहीं हो रहे हैं, मेंटली प्रेशर होकर पागल हो रहे हैं।
पागल हो जाएंगे, सही बात।
ये पाग, पागलपन का एक तरीका ढूंढे हैं।
अच्छा, यहाँ पे कब से आप पोस्टेड है मैडम?
हमारा दस साल होने जा रहा है, चौदह में पोस्टेड है।
अच्छा, हम्म बिल्कुल बिल्कुल, हाँ
हम लोग एग्जाम दे के आए हैं, ऐसा बात नहीं है कि बस सरकार बुलाई और आ गए हैं, ऐसी बात नहीं है। आपने हमारा टेस्ट लिया है, टेस्ट दिए हैं, टेस्ट में पास हुए हैं तब आपके पास है।
हम्म तब आपके पास है।
ऐसा बात नहीं है कि एबिलिटी नहीं है हमारे पास है।
हम्म
आपने बुलाया, एबिलिटी चेक किया, उसके बाद हम आपके विद्यालय में। और थोड़ा खुश भी तो होने दीजिए, जब मन खुश नहीं होगा तो क्या आपके विद्यालय में कर लेंगे हम?
हाँ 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 बच्चे को क्या पढ़ाएंगे, हाँ सही बात है। अच्छा मैडम, आप भी इस विद्यालय में कब से पोस्टेड हैं यहाँ पे?
हम पंद्रह से पोस्टेड हैं।
दो हज़ार पंद्रह से। सरकार का कल जो आदेश आया है kk Pathak का शिक्षा विभाग का खास करके, उसको कैसे देखते हैं? कैसा मतलब कि आपको लग रहा है छुट्टी को कटौती किया गया है?
ये तो बहुत गलत हुआ है।
हम्म
जो पहले से छुट्टी चली आ रही थी वो छुट्टी रहना चाहिए था, और ये जो छुट्टी काटा गया है उससे बच्चों को हम कुछ नहीं बता सकते हैं, क्योंकि जब छुट्टी जब पर्व होता है और घर, बच्चे जब घर पे रहते हैं तो अपने माता पिता के साथ रहते हैं और अपने संस्कृति के साथ जुड़ते हैं।
हम्म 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 जुड़ते हैं, हाँ। हम्म
हाँ, तो वो संस्कृति को बच्चा भूल जाएगा, जानेगा नहीं कि रक्षाबंधन क्या होता है, भाई बहन का प्यार क्या होता है।
हम्म बिल्कुल।
हैं?
हम लोग को क्या बोलते हैं बुक्स में पढ़ाया जाता था पहले, अभी भी शायद पढ़ाया जाता होगा, रक्षाबंधन के बारे में, दीपावली के बारे में, दुर्गा पूजा के बारे में।
क्या रक्षाबंधन के बारे में, हाँ बताए, दुर्गा पूजा के बारे में।
हम्म
तो जब बच्चा स्कूल आएगा तो सिर्फ वो कॉपी और किताब जानेगा, संस्कृति तो भूल जाएगा, जानेगा ही नहीं कि क्या दुर्गा पूजा होता है।
हम्म कल्चर के बारे में बिल्कुल जीरो हो जाएगा सर।
हाँ हाँ, सब खत्म हो जाएगी। इसलिए जो पहले से छुट्टी हम लोगों को या विद्यालय को दिया जाता है वो छुट्टी पुनः वापस दिया जाए, बस मैं यही कहना चाहूँगी।
स्वाभाविक सी बात है कि जो पहले के जो छुट्टी था वो मतलब कि बहुत बरसों से चला आ रहा था और उसी को लोग फॉलो कर रहे थे और उस छुट्टी से सभी शिक्षक खुश थे क्योंकि जिस प्रकार से चल रहा था उस प्रकार से चला आ रहा था। आखिरी सवाल होगा विनायक सर कि क्या अगला स्टंट होगा आप लोगों का, मतलब कि अगर छुट्टी वापस नहीं लिया जाता है तो?
छुट्टी वापस नहीं लेगा तो हम लोग गोलबंद हो गए, हम लोग पूरे पूरा बिहार के शिक्षक गोलबंद हो गए, सब एक एक प्लेटफॉर्म पर आएंगे और समय आ ही रहा है, समय आ रहा है, उसमें हम लोग अपना शक्ति प्रदर्शन करेंगे।
मतलब कि आप लोग बिल्कुल तैयार हैं। हम्म कुछ जो अपोजिशन पार्टी के लीडर है सर वो भी मतलब कि स्टेटमेंट दे रहे हैं कि ये बिल्कुल एकदम धार्मिक तरीके से छुट्टी को कटौती किया जा रहा है।
जो सही जो सही चीज़ है वो सही लोग बोलेगा, किसी पार्टी का आदमी रहे।
हम्म
हम किसी पार्टी का हम लोग शिक्षक नहीं है, हम लोग शिक्षक समाज है, शिक्षक के हित की बात करते हैं।
बिल्कुल हाँ। हम्म हम्म
जो भी पार्टी के रहे, जो गलत है वो गलत को गलत कहेगा आदमी, सही को सही कहेगा।
सही को सही कहेगा।
आप देख लीजिए,
हाँ
सिर्फ बिहार ही एक स्टेट नहीं ना है, यू पी में है, आप दिल्ली में चल जाइए, कहीं भी चल जाइए आप, हर जगह उसी ढंग से है।
हाँ भाई पूरा देश। हम्म हम्म
आप नया कानून बनाइएगा, नया नियम बनाइएगा। आप केंद्र सरकार की छुट्टी को भी काउंट कर रहे हैं गुड फ्राइडे का वक्त, आप जो तहस नहस कर दिए हैं।
हम्म हम्म हम्म
आप
पूरा मतलब कि जो सिस्टम है उसको लगातार आदेश निकाल करके आदेश निकाल करके आदेश पे आदेश आदेश पे आदेश। आ, एक बात और बोल रहे हैं, पता नहीं कुछ लिख करके लाए सर।
लिख करके लाए हैं ये कि साठ दिन साठ दिन छुट्टी है, सात दिन जयंती है, ठीक है, तो जयंती में हम लोग को स्कूल जाना है, ठीक है, फिर तीस दिन गर्मी की छुट्टी है, उसमें भी स्कूल जाना है।
हम्म हम्म ठीक है। हम्म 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 स्कूल जाना है, हाँ।
आप बता दीजिए क्या दिन छुट्टी हमको दिया आप आप टोटल दिए तेईस दिन,
इक्कीस दिन टोटल मात्र।
ते पूरे वर्ष में सिर्फ तेईस दिन छुट्टी,
तेईस दिन देखिए साठ में से सैंतीस घटाइए तेईस आ गया, तेईस दिन तेईस दिन छुट्टी हो गया, साठ दिन से तेईस दिन हो गया।
तेईस आ रहा है, हाँ तो तेईस दिन।
हम लोग को तो रहना ही है स्कूल में, हम मार्च नाम का शिक्षक को जाना है विद्यालय।
हाँ भाई छुट्टी तो सिर्फ नाम का, शिक्षक को जाना है विद्यालय।
इसीलिए हम लोग चैलेंज।
इस आदेश के बाद बीजेपी के जो बड़े बड़े लीडर हैं वो अपना अपना स्टेटमेंट दे रहे हैं और इस पे बिहार में राजनीति भी स्टार्ट हो गया है। सब लोग आकर के पॉलिटिकल बयानबाजी देख कर रहे हैं, पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे रहे हैं, लेकिन शिक्षकों का जो बात है वो Nalanda Dastak दिखाने का काम किया। और शिक्षकों का कहना है कि पहले का जो छुट्टी था उसको बहाल किया जाए। और एक लेडी टीचर है वो बता रहे हैं कि हम लोग को बिल्कुल रोबोट बना दिया गया और उसको जो कंट्रोल करने वाला साहब हैं वो इसी कमरे में बैठ करके हम लोग को कंट्रोल कर रहे हैं। तो हम लोग मेंटली प्रेशराइज हो रहे हैं और मेंटली प्रेशराइज जब टीचर होगा तो बच्चों को क्या पढ़ाएगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। बाकी आप इस विषय पे क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमेशा ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहना Nalanda Dastak. धन्यवाद।